दोस्तों, हिंदी सिनेमा के मशहूर खलनायक स्वर्गीय Amrish Puri आज किसी परिचय का मोहताज नहीं है। अगर गब्बर के बाद कोई खलनायक है तो वो है मोगैम्बो। Amrish Puri के अंदर ऐसी कला थी कि वह जिस रोल को करते थे वह रोल ब्लॉकबस्टर हो जाती थी। अगर आपने उन्हें मिस्टर इंडिया के मोगैम्बो के रोल में देखकर उनसे नफरत की थी तो उन्होंने ही दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे में सिमरन का पिता बनके सबका दिल छू लिया था। Amrish Puri हर किरदार में फिट होने वाले एक आदर्श अभिनेता थे। एक पिता, दोस्त और विलन, तीनों ही किरदार पर उनकी पकड़ उन्हें एक महान कलाकार बनाती थी। हिंदी सिनेमा इस महान अभिनेता के बिना शायद अधूरा ही रहता है। Amrish Puri ने अभिनय कला का एक दमदार परिचय दिया है और हिंदी कला जगत में अपना एक अलग स्थान स्थापित किया है। दोस्तों, Amrish Puri का जन्म 22 जून 1932 को पंजाब में हुआ था। उनके पिता का नाम लाला निहाल सिंह और मां का नाम वेद कौर था। उनके चार भाई बहन थे। Amrish Puri ने 1960 के दशक में रंगमंच की दुनिया से अपने अभिनय करियर की शुरुआत की थी। उन्होंने सत्यदेव दुबे और गिरीश कर्नाड के लिखे नाटकों में प्रस्तुतियां भी दी थी। रंगमंच पर बेहतर प्रस्तुति के लिए उन्हें उन्नीस में संगीत नाटक अकादमी की तरफ से पुरस्कार दिया गया, जो उनके अभिनय करियर का पहला बड़ा पुरस्कार था। दोस्तों, Amrish Puri के फिल्मी करियर की शुरुआत साल 1971 की प्रेम पुजारी से हुई थी। पुरी को हिंदी सिनेमा में स्थापित होने में थोड़ा वक्त जरूर लगा, लेकिन फिर कामयाबी उनके कदम चूमती चली गई। 1980 के दशक में उन्होंने बतौर खलनायक कई बड़ी फिल्मों में अपनी छाप छोड़ी। 1987 में शेखर कपूर की फिल्म मिस्टर इंडिया में मोगैम्बो की भूमिका के जरिए वे सभी के जेहन में छा गए। उनके जीवन की अंतिम फिल्म किसना थी, जो उनके निधन के बाद वर्ष 2005 में रिलीज हुई थी। उन्होंने कई विदेशी फिल्मों में भी काम किया था। उन्होंने इंटरनेशनल फिल्म गांधी में खान की भूमिका निभाई थी, जिसके लिए उनकी खूब तारीफ हुई। Amrish Puri का 12 जनवरी 2005 को 72 वर्ष के उम्र में ब्रेन ट्यूमर की वजह से उनका निधन हो गया। उनके अचानक हुए इस निधन से bollywood जगत के साथ साथ पूरा देश शोक में डूब गया। दोस्तों, आज Amrish Puri इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनकी यादें आज भी फिल्मों के जरिए हमारे दिल में बसी हैं। तो दोस्तों, कैसा लगा आपको Amrish Puri जी के बारे में जानकर? आप भी प्लीज़ कमेंट में उनके बारे में कुछ लिखिए, हमें बहुत अच्छा लगेगा। Thank you so much.